क्या होता है समुच्चय, क्या होता है समुच्चय। देखो क्वेश्चन करने से पहले, चैप्टर की शुरुआत करने से पहले उसके बारे में समझ लेते हैं, तो दो चार बातें अगर समझ लेना तो हमारा मन थोड़ा ठीक ठाक हो जाएगा। तो आपका समुच्चय क्या होता है, ये आपका कुछ भैया किताब की भाषा देख लो आप, ये फला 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 पता नहीं क्या क्या उन्होंने बोल रखा है, देख लो। मैं इसको बिल्कुल एक सिंपल साधारण भाषा में आपके सामने बोलता हूं। वस्तुओं को सुपरभाषित संग्रह को समुच्चय कहते हैं, वेल डिफाइंड। बच्चों सबसे पहले तो जो सेट है ना, जो समुच्चय है, वो एक लिस्ट है, लिस्ट है वो। लिस्ट मतलब सूची, आप जानते हैं सूची, जो घर पे हम लिस्ट बनाते हैं। तो किसी भी डेटा की एक सूची बनाना, किसी भी डेटा को एक सजा के लिखना, उसको हम सेट कहते हैं। This is the collection of all well defined objects. यहां पर जो भी आपके पास डेटा है आप उसको एक तरीके से लिख रहे हैं। जैसे मैं आपसे कहूं भैया आपके पास कौन कौन सी किताबें हैं, उनकी लिस्ट बना के मुझे दो, तो आप फटाफट लिख लाओगे सर ये ये किताब है मेरे पास। जे डबल ई में कौन कौन सा सब्जेक्ट आता है उसकी लिस्ट बना के लाओ, पूरा लिख लाओगे सर फिजिक्स आता है, केमिस्ट्री आता है, मैथ्स आता है। अपने भारत के प्रधानमंत्रियों के नाम लिख के लाओ जो अब तक बने हुए हैं, सबके लिख के ले आएंगे आप। तो अल्टीमेटली एक डेटा को इकट्ठा करके लिखना, जो सामने वाला आपसे बोल रहा है उस डेटा को इकट्ठा करके लिखना हम सेट कहते हैं, उसको समुच्चय कहते हैं। बिल्कुल देसी भाषा। घर में कितने मेंबर हैं उनकी लिस्ट बनाओ, that is the set, that is the समुच्चय। अच्छा सर, अब यहां पर ये जो थोड़ी सी बात है ना, वेल डिफाइंड क्या होता है, वेल डिफाइंड क्या होता है। जैसे बच्चों मैं आपसे बोलूं, जैसे मैंने एक लाइन बोली आपसे कि एक लिस्ट बनाओ, collection of all danger animals, है ना, खतरनाक एनिमल्स, पशुओं की सूची। क्या ये सेट है? Is it set? तो साहब हमने, मैं कह रहा हूं आपसे साहब, आप, मैंने एक लाइन बोली आपके सामने कि भैया ये जस्ट इंट्रो कर रहे हैं, चीजों को समझ रहे हैं, ठीक है। मैं आपसे कह रहा हूं कि मुझे एक ऐसी लिस्ट बना के दो जिसमें दुनिया के सबसे खतरनाक जानवरों के नाम लिखे हों। अब इतना लाइन बोल के मैंने भैया सबको पर्चा बांट दिया। अब यहां पर हर आदमी, हर बच्चा अपनी एक नई सूची बनाएगा, नई लिस्ट बनाएगा। जैसे मैंने लिखा भैया मुझे कुत्ते से डर नहीं लगता, तो मैं अपनी लिस्ट में कुत्ते का नाम नहीं डालूंगा। कई बच्चे ऐसे होंगे जिनको भैया डॉग से डर लगता है, कुत्ते से डर लगता है, उनके लिए वो खतरनाक है, तो उसका नाम वो वहां डाल देंगे।
तो यहां पर बच्चों हर मेंबर की लिस्ट में बहुत सारे एलिमेंट्स, बहुत सारे अवयव जिसको बोलते हैं, बहुत सारे नाम अलग-अलग मिलेंगे। तो इसको हम कभी सूची नहीं कहेंगे, इसको हम कभी सेट नहीं कहेंगे। This is not the set, this is not set, ये आपका सेट नहीं है, ये समुच्चय नहीं है। अच्छा सर इतना ही है, बस इतना ही है। एक ऐसी लिस्ट जो सबके लिए कॉमन हो, जैसे भारत के राष्ट्रपतियों का एक सूची बनाइए जब से अपना देश आजाद हुआ है उसके बाद अब तक, और इस बात को कहकर आप इंडिया के हर कोने में चले जाओ पर्चा और पेन लेकर, जितने भी लोग हैं ना सबके जो लिस्ट बनेगी सबकी लिस्ट में वही नाम मिलेंगे जो एक्चुअल में हैं। तो दिस इज द सेट. जैसे मैं आपसे कहूं कि साहब JEE में कौन कौन सा सिलेबस आता है, तो साहब JEE में सिलेबस आता है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, सबकी सिलेबस में यही आपको मिलेगा। तो दिस इज द सेट, बस यही है, इसी का नाम है समुच्चय। किसी भी एक ऐसे डेटा को साथ लिखना, एक डेटा को लिखना अच्छे तरीके से, एक ऐसा डेटा जिस पे कोई बहस ना कर पाए आपसे, एक ऐसा डेटा जो सबके लिए समान हो, बस उसी को हम समुच्चय कहते हैं। अब आपके माइंड में हर चीज आ गई अच्छे से, ठीक है जनाब। अच्छा बेटा, अब जो लिस्ट में बनाते हैं मैं बताता हूं आपको। जैसे मैं बेटा वो आपसे बोलूं कि साहब है ना खतरनाक, या फिर अपने ऐसा लिख लो, एक क्वेश्चन लेता हूं मैं, एक लिस्ट बनाओ, प्रिय एक्टर, जो एक्टर्स होते हैं ना हमारे ऑफ हॉलीवुड या बॉलीवुड कह दो, प्रिय एक्टर्स की लिस्ट बनाओ, की सूची बनाओ, सूची बनाओ। तो यहां मैं कह दूंगा क्या ये समुच्चय है, इज इट सेट, क्या ये सेट है? तो साहब ये बिल्कुल सेट नहीं है, क्योंकि जब जब आप लिस्ट को दोगे ना तो हर व्यक्ति की लिस्ट में अलग-अलग नाम होंगे। किसी को अक्की साहब पसंद है, किसी को नहीं है, तो ऐसा थोड़ी लड़ने बैठ जाएंगे, अरे भाई नहीं ये इसको तू प्रिय वाली लिस्ट में डाल। तो यहां पर जो वर्ड है ना प्रिय, फेवरेट, फेवरेट एक्टर्स की लिस्ट, तो सबकी अलग-अलग बनेगी, राइट। तो बच्चों यहां पर हम इसको कहेंगे कि साहब ये हमारा समुच्चय नहीं है, दिस इज नॉट द सेट. इस तरीके से छोटी छोटी बातों को ही हम देखेंगे यहां पर बच्चों। अब जैसे मैं आपसे बोलूं, दूसरा एग्जांपल लेता हूं आपके सामने में, collection of all prime ministers of India, है ना, प्रधानमंत्री की सूची बताओ, और मैं आपसे बोलूं क्या ये सेट है, क्या ये समुच्चय है, हाँ और ना। अब बच्चों इस लाइन को मैंने बोल दिया भैया भारत के प्रधानमंत्रियों के प्रधानमंत्रियों की सूची बनाओ, भारत के ना, भारत भारत के प्रधानमंत्रियों की एक लिस्ट बनाओ। तो आप इस बात को सबको कह दो, सबकी लिस्ट में, सबकी लिस्ट में वही लोग आएंगे। अच्छा, ये इसको एक तरीका होता है बच्चों, लिस्ट बनाने का एक तरीका होता है, इस तरीके से मजला कोष्टक के अंदर हम लिखते हैं, ठीक है साहब। जैसे नरेंद्र साहब हो गए, मोदी साहब, है ना, और अपने जैसे और भी जितने प्राइम मिनिस्टर आपके तेरह चौदह जो प्राइम मिनिस्टर बने अब तक, वो सबकी लिस्ट आ जाएगी और सबकी लिस्ट में सेम नाम होंगे। तो दिस इज द सेट. बच्चों अपन यही कहना चाह रहे हैं कि यहां पर इसको प्रेजेंट हम करेंगे हमेशा मजला कोष्टक के अंदर, दैट इज इसको करली ब्रैकेट भी कहते हैं इंग्लिश में। करली ब्रैकेट्स के अंदर हमेशा इसको इस्तेमाल करेंगे। जो भी डेटा आप लेके आओगे उसको हमेशा ऐसा लिखेंगे हम, ठीक है जनाब। अब कोशिश करते हैं जल्दी जल्दी चीजों को आगे खींचें एक बार। कुछ महत्वपूर्ण समुच्चय यहां पर, कुछ महत्वपूर्ण लिस्ट जो आप अच्छे से जानते हैं। ये प्राकृतिक, अगर बच्चों कहीं एन दिखा आपको इस तरीके से लिख गया तो इसको हम कहते हैं नेचुरल नंबर, प्राकृतिक संख्याओं की एक लिस्ट जिसमें one two three four five six dot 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 ऐसे होते हैं। बच्चों ये जो करली ब्रैकेट है ना, ये एक तरीका है, ये मैथमेटिकल तरीका है इसको लिखने का। जैसे मैं आपसे बोलूं, मैं आपसे बोलूं यहां पर एक एग्जांपल, पांच से छोटे प्राकृतिक संख्याओं की सूची बनाओ, प्राकृतिक संख्याओं की एक लिस्ट बनाओ, ठीक है। तो बेटा आप इसको ऐसे ही लिखेंगे कि साहब पांच से छोटे प्राकृतिक संख्या एक, दो, तीन, चार और ये पांच, ठीक है जनाब, इस तरीके से एक दो तीन चार पांच। अच्छा, ये लिस्ट ऐसी भी हो सकती है कि दो एक तीन चार पांच, मतलब दो। तो बच्चों इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि पहला कौन सा आया बाद में कौन सा आया, यहां पर ऑर्डर मैटर नहीं करेगा, कौन कहां लिखा है वो मैटर नहीं करेगा, लिस्ट में क्या लिखा है वो मैटर करेगा। अच्छा, ये लिस्ट ऐसी भी हो सकती है कि एक, दो, पांच, चार और तीन, सब सेम ही है ये। आप अलग मतलब सर पहले वन आ रहा है, पहले बाद में कोई मतलब नहीं है भैया, लिस्ट तो सेम होती है। मान के चलो घर वालों ने हाथ में एक थैला पकड़ा दिया कि भैया चीनी ले आइयो, कुछ सब्जी ले आइयो, तो अगर उन्होंने लिस्ट दिया ऐसा है, मान के चलो पहले नंबर पर उन्होंने लिखा है कि भैया एक किलो तुझे चीनी लेके आनी है मार्केट से, तो ऐसा थोड़ी है कि सबसे पहले आप चीनी बोलोगे, नहीं साहब हमें पहले चीनी दो यार, तो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। तो यहां पर ऑर्डर मैटर नहीं करेगा, ठीक है जनाब। तो ये आपकी एक लिस्ट बन गई, और लिस्ट का तरीका होता है डेटा को इकट्ठा लिखना, करली ब्रैकेट मझला कोष्टक के अंदर लिखना, खत्म कहानी। ये छोटी छोटी बातें हैं बच्चों। कुछ पूर्ण संख्याओं का समुच्चय, होल नंबर्स, जिसमें जीरो आ जाता है, जीरो एक दो। अब देखो ये कुछ मैथमेटिकल टर्म्स हैं, जैसे मैं जानता हूं कि एक दो तीन चार पांच छह लिख सकते हैं, लेकिन मैथ्स वाले कहते हैं कि साहब जब आप कल को उसकी प्रोग्रामिंग करेंगे, जब आप कल को उसके बारे में सीखेंगे, तो केवल कंप्यूटर आपसे ये पूछेगा ना जेड का मतलब क्या होता है। तो आपने पहली बार एक फाइल बना दी भैया जेड का मतलब होता है सारे इंटीजर्स, पूर्णांक, जीरो एक दो तीन चार माइनस तीन माइनस पांच, इस तरीके से। तो यहां पर आपको बच्चों डिटेल में बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब जेड मतलब आपके माइंड में सीधा क्लिक हो जाएगा, अच्छा इसका मतलब पूर्णांक होता है, ठीक है। ये धन पूर्णांकों का समुच्चय जिसमें पॉजिटिव आते हैं और रेड, ये छोटी छोटी बातें आप बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक है, ओके। परिमेय संख्या क्या होती है? रैशनल नंबर, इसको क्यू से लिखते हैं हम, रैशनल नंबर क्यू, परिमेय संख्याओं का समुच्चय, मतलब परिमेय संख्याओं की एक लिस्ट जिसमें बच्चों ऐसे नंबर होते हैं जैसे देखो टू बाई नाइन है ना, सिक्स, इलेवन और माइनस का थ्री, कुछ भी हो सकता है। एक ऐसा नंबर जिसको आप इस फॉर्म में लिख पाए, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख पाए। जैसे देखो मैं आपसे बोलूं कि रूट थ्री ये एक परिमेय संख्या का नहीं है member, this is not the member of this rational series, sir ये नहीं है वहां का। तो अपन क्या करेंगे बच्चों यहाँ पर एक्चुअली एक ऐसा नंबर जिसको इस फॉर्म में लिख पाए, और पी और हमारा पी और क्यू क्या है सर, ये नेचुरल नंबर या इंटीजर होना चाहिए, ठीक है, इस तरीके से। तो आर, अच्छा आर क्या होता है? वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, जो रियल लाइफ होती है। छोटी छोटी बात है, नाइन्थ क्लास में आपने देखा होगा, रियल लाइन, वास्तविक एक्सिस जो होती है, zero one two one point one, one point nine, root two, root three, सब कुछ एक ऐसा नंबर जिसको हम अपने कॉपी पर लिख सकते हैं, उसको वास्तविक संख्याओं का समुच्चय कहते हैं। और आर माइनस क्यू अपरिमेय संख्या, जैसे रूट थ्री, रूट सिक्स है ना, टू माइनस रूट टू, ऐसे नंबर, ऐसे नंबर जो परिमेय नहीं है वो अपरिमेय होगा। ये छोटी छोटी बातें आपको बहुत अच्छे से यहां पर आती हैं, ठीक है। ये जल्दी जल्दी इंट्रो चल रहा है हमारा कुछ। समुच्चय का निरूपण, रोस्टर रूप और समुच्चय निर्माण रूप, रोस्टर फॉर्म बोलते हैं इसको इंग्लिश में।
ठीक है जनाब। और इसको बोलते हैं सेट बिल्डर। सर ये क्या होता है? कुछ नहीं है, बस वही तरीके हैं जो मैथ्स में चीजों को आप सीख रहे हैं, है ना। जैसे मैं आपसे बोलूं कि साहब, जो एक मैं आपसे कहूं कि एक अंग्रेजी वर्णमाला के व्यंजक का समुच्चय, है ना, अंग्रेजी वर्णमाला के व्यंजक का समुच्चय, समुच्चय। तो बेटा जैसे आप अच्छे से जानते हैं, बचपन में खूब अच्छे से पढ़ा होगा कि साहब अगर कोई हमसे ऐसे बोलेगा सर हमारे माइंड में एक ही चीज आती है, ए ई आई ओ यू, इनको वॉवेल्स भी बोला जाता है इंग्लिश में ना, ठीक है जनाब। ये इनको बोलते हैं अंग्रेजी वर्णमाला के व्यंजक का समुच्चय, खत्म कहानी। तो बेटा ये जो फॉर्म है ना, ये जो रिप्रेजेंटेशन है, ये जो तरीका है, इसको हम बोलते हैं रोस्टर फॉर्म। क्या बोलते हैं? रोस्टर, रोस्टर फॉर्म। इसको क्या बोलते हैं? रोस्टर। तो ऐसी फॉर्म सबसे बढ़िया और सबसे मजेदार। अच्छा बच्चों, इसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं, इसके अंदर जो ऑब्जेक्ट्स हैं, इनको हम अवयव कहते हैं। क्या कहते हैं हिंदी में? अवयव। वैसे आप ऑब्जेक्ट कह दोगे तो भी कोई बुराई नहीं है, अवयव। जैसे ए एक अवयव है, इस फैमिली का एक मेंबर है, ऑब्जेक्ट है उसका। ये छोटी छोटी कुछ बातें, ठीक है जनाब। अच्छा, ये होगी रोस्टर फॉर्म। अब वो कहते हैं भैया इसी चीज को अगर दूसरी फॉर्म में आप लिखें, जैसे समुच्चय का निर्माण रूप यानी सेट बिल्डर, सेट बिल्डर, इसको बस पता है, इसको यहां पर कुछ इस, इस तरीके से लिख सकते हैं हम। जैसे मैं आपसे बोलूं बच्चों, करली ब्रैकेट जरूर आएगा उसमें, यहां पर मैंने लिखा x बिलोंग्स टू वॉवेल्स, ऐसा सच दैट, बस खत्म कहानी, या फिर ऐसा जो भी है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं समुच्चय निर्माण रूप। इसको एक दूसरे क्वेश्चन से भी करेंगे। ये इसके छोटे छोटे प्रेजेंटेशन है, छोटे छोटे इसके प्रेजेंटेशन है, ठीक है बेटा। तो सेट को लिखने की दो तरीके होते हैं, सेट को लिखने के दो तरीके, एक तो रोस्टर और एक सेट बिल्डर, निर्माण वाली जो है निर्माण। छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया बच्चों, एक मेरे पास लिस्ट है वन फोर नाइन सिक्सटीन और twenty five, this is the list, ठीक है बेटा। इसी लिस्ट को मैं लिख सकता हूं, इसी चीज को दूसरी भाषा में लिख रहा हूं मैं। मैंने लिखा साहब x belongs to अच्छा इस लिस्ट को बच्चों कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं, जैसे ए कह दो यहां पर, या बी कह दो, सी कह दो, जो भी आपको लगे। एक्स बिलोंग्स टू, मैंने यहां पर लिखा बच्चों x belongs to natural number, natural number such that, इसको बताऊंगा ये सब मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है, such that x square equal to, अरे क्या हो रहा है बार बार, x square equal to n square, x equal to n square comma n belongs to natural number comma और n लेस देन सिक्स, ऐसा कुछ। अब मैं बताता हूँ मैंने क्या करा सर, ये तो बिल्कुल कुछ बहुत गंदा सा है सर। तो बच्चों इसको बोलते हैं हम निर्माण रूप वाली, यानी सेट बिल्डर फॉर्म, निर्माण रूप वाली। इसका मतलब मतलब वही है जैसे देखो, अच्छा ये जो होता है बच्चों, ये साइन आप अच्छे से जानते हैं, इसको बिलोंग बोलते हैं हम, है ना, बिलोंग। ये तो बहुत गांव में भी बोला जाता है, कहाँ से बिलोंग करते हो भैया, कहाँ से बिलोंग करते हो, कहाँ के रहने वाले हो। तो बिलोंग मतलब होता है कि आप अल्टीमेटली किस चीज का हिस्सा हो, है ना, आपकी जो बिलोंगिंग है वो कहाँ पर है, आप कहाँ जाके मर्ज करना चाहोगे, दैट इज द बिलोंग. जैसे मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ साहब, मैं फलानी जगह से बिलोंग करता हूँ, ये तो बोला जाता है, हम, हम लोग अपने घर पर ही बोलते हैं कहाँ से बिलोंग करते हो। तो बच्चों इसका मतलब यह है कि एक्स मैंने कोई एक नंबर लिया, x belongs to natural number, यानी एक्स बिलोंग कर रहा है प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय से। इसका मतलब ये हो गया एक्स एक प्राकृतिक संख्याओं की एक लिस्ट है, एक सूची है, एक फैमिली है, वहां पर एक्स बिलोंग कर रहा है, मतलब एक्स अब कुछ भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फोर, कुछ भी, राइट। अच्छा सर, इस डंडे को बोलते हैं such that, such that x, देखो आपका जो एक्स है बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर में, प्राकृतिक संख्याओं में, और एक्स की वैल्यू एन स्क्वायर के बराबर है। सर ये एन क्या है? सर एन आपका फिर से नेचुरल नंबर है। अच्छा, और उसने कंडीशन दी है कि एन की वैल्यू छह से कम लेनी है। तो बच्चों छह से कम नेचुरल नंबर कौन से होते हैं? सर छह से कम नेचुरल नंबर पांच हो जाएगा, एक एक चार हो जाएगा, तीन हो जाएगा, दो हो जाएगा, एक हो जाएगा। Sir this is the value of n, ये एन आप यहां से उठाते रहो। अब देखो जैसे ही आप एन की वैल्यू वन लोगे बच्चों, एन की वैल्यू वन लेंगे तो ये इसमें भी सेटिस्फाई हो गया, इसमें भी हो गया, और यहां डालो एक्स इक्वल टू वन का स्क्वायर यानी वन, ये वाला एलिमेंट मिल जाएगा। टू लोगे, दो का स्क्वायर चार, ये मिल गया, नाइन मिल गया। मतलब देखो ये दोनों लिस्ट एक जैसी है, इसमें कुछ ज्यादा कहानी लिखनी पड़ रही है, ये सीधा सीधा देसी भाषा अपनी। तो एक्चुअल में ये जो रोस्टर फॉर्म है ये सबसे आसान फॉर्म है। ये वाली फॉर्म में कहानी ज्यादा है, काम वही है, तरीका दोनों का एक ही है। इसमें आपने कोई नंबर नहीं लिखा, मतलब देखो यहां मतलब ये कहते ना कि एक स्टोरी ऐसी बनाओ कि भाई सीधी बात एक ही है, कैसे भी करो, काम एक ही है, कैसे भी करो, लेकिन दोनों का मतलब सेम है। ठीक है, ये बहुत सारा इंट्रो हमने जल्दी जल्दी कर लिया यहां पर। चलो ये आप बहुत अच्छे से समझ गए। आगे चलते हैं, समुच्चयों के प्रकार। अब लिस्ट जो होती है उनके प्रकार भी होते हैं, है ना। समुच्चयों के प्रकार, लिस्ट, लिस्ट, ठीक है, मैं इसको लिस्ट कहूंगा, वैसे आप सूची कह सकते हैं। अब जनरली आप कितना समझदार हो खैर कि लिस्ट ही, वैसे लिस्ट ही बोला जाता है, हम भी लिस्ट ही कहते हैं, है ना, घर पर भी कहाँ सूची कहते हैं, है ना। ठीक है जनाब, तो समुच्चय जो होते हैं उनका क्या प्रकार होता है? तो अल्टीमेटली माइंड में एक चीज पहले तो ये सेट कर लो कि यार समुच्चय का मतलब होता है किसी भी डेटा को एक लिस्ट में लिखना। अब वो डेटा कुछ भी हो सकता है, सही बात है ना, मेरे फैमिली के मेंबर का डेटा हो सकता है, मेरे कपड़ों का डेटा हो सकता है, मैं खाने में क्या क्या खाता हूँ उसका डेटा हो सकता है, किताबों का डेटा हो सकता है, शहरों का डेटा हो सकता है, ठीक है, अपने कंट्रीज का डेटा हो सकता है, कुछ भी जो आपको लग रहा है, मतलब डेटा तो कई प्रकार का होता है। ठीक है, हम सुबह से शाम तक कितना पढ़ते हैं उसका डेटा हो सकता है, डेटा किसका भी हो सकता है। तो एक लिस्ट होती है। अब बच्चों इसके कुछ प्रकार हैं। रिक्त समुच्चय, एम्प्टी, <laughs> जो रिक्त है, कुछ नहीं है, मतलब खाली डेटा, मतलब आपने लिस्ट बना के छोड़ दी, ये लो आपका करली ब्रैकेट, मझला कोष्टक। अब इसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं है, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, तो इसको बोलेंगे हम रिक्त समुच्चय। छोटी छोटी बातें हैं जो आपको अच्छे से क्लिक हो जाएंगी। ये समुच्चय जिसमें एक अवयव विद्यमान नहीं है, ठीक है, देखो आपको अच्छा लग रहा है ये ये डेफिनेशन किताबी भाषा है, लेकिन आप, मैं कहता हूं कि आप देखो किताब वाले तो भाई चीजों को बिल्कुल सजा के ही लिखेंगे, लेकिन आप चीजों को प्रैक्टिकली समझो कि अच्छा यार इसका मतलब ये है। तो बच्चों रिक्त समुच्चय एक ऐसी लिस्ट, और इसको फाइव भी कहा जाता है, या तो आप ऐसा कह सकते हो, ऐसा कह सकते हो, एक ऐसा, एक ऐसी लिस्ट जिसमें कुछ नहीं है, रिक्त समुच्चय। ठीक है सर। अच्छा, एकल, सिंगलटन, एकल समुच्चय। जैसे कई बार नहीं होते कि भाई एक ऐसी लिस्ट जिसमें मैं ही बैठूंगा बस अकेला एक आदमी। जैसे वर्तमान में मैंने कहा एक लिस्ट बनाओ, वर्तमान में प्रधानमंत्रियों की लिस्ट बनाओ, तो उसमें केवल मोदी साहब ही आएंगे, अरे भाई हम बैठ सकते हैं क्योंकि दस साल से हम ही कर रहे हैं यहाँ पर, है ना। एक ऐसा सेट, एक ऐसी लिस्ट जिसमें केवल एक अवयव होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है, इस तरीके से। जैसे कुछ भी हो सकता है वो पांच, है ना, कोई भी डेटा, आपका नाम कुछ, नेम आपका, एक लिस्ट में एक ही मेंबर बिलोंग करे, उसको कहते हैं एकल समुच्चय।
परिमित समुच्चय, फाइनाइट, ठीक है सर, ये तो ठीक है, समुच्चय जिसमें विद्यमान ठीक है कहलाता है। कुल मिला के बच्चों परिमित का मतलब ये हो गया एक ऐसी लिस्ट जिसको हम गिन पाए, फाइनाइट यानी गिन पाए, आंखों से देख पाए। जैसे मैंने आपसे कहा जनाब कि आसमान में तारों की एक लिस्ट बनाओ, आसमान में कितने तारे हैं इसकी एक लिस्ट बनाओ, तो भैया आपका ये जन्म निकल जाएगा, दो चार जन्म और निकल जाएंगे, लेकिन लिस्ट बना नहीं पाएंगे आप, क्योंकि तारों को गिन नहीं सकते हो आप, वो इनफाइनाइट है, वो अपरिमित है। परिमित मतलब उनको आप एक बाउंड्री दे रहे हो, मतलब एक परिमित जिसके बारे में आप जानते हैं कि भैया भारत में कितने शहर हैं, भारत में जितने भी शहर हैं उन शहर की लिस्ट बनाओ, तो ये परिमित है, भले ही ज्यादा है। भारत में कितने लोग हैं, भले ही 130 करोड़ हैं, लेकिन कुछ तो हैं, गिन तो सकते हैं, गिना जा सकता है ना। जिस लिस्ट में लोगों को गिना जा सकता है उसको बोलते हैं परिमित, फाइनाइट। अच्छा, और अपरिमित उसका उल्टा, जिसको गिना नहीं जा सकता, जैसे तारों की संख्या, ठीक है जनाब, नहीं निकाल सकते हम। कलेक्शन ऑफ हेयर्स, जैसे हमारे बाल का एक समुच्चय, कितने बाल हैं शरीर सर के ऊपर, तो क्या पता, कौन गिनने बैठेगा भाई। तो जिसको गिनने में परेशानी हो रही है वो इनफाइनाइट यानी अपरिमित, ठीक है सर। परिमित समुच्चय की कोटि, कोटि मतलब बच्चों ऑर्डर। अब जो आपने लिस्ट बनाई है उसमें कितने लोग हैं, कितने लोग हैं उसमें, जैसे JEE के सिलेबस में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, जे डबल ई के सिलेबस में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, तो आप बोलेंगे भैया फिजिक्स आता है उसमें, केमिस्ट्री आता है और मैथ आता है। इस लिस्ट का नाम आपने ए रख दिया या बी रख दिया, टी, कुछ भी रख सकते हो, दिस इज अ लिस्ट. तो इसमें कितने मेंबर हैं सर, इसमें तीन मेंबर हैं, तो इसको बच्चों बोलेंगे हम order of A which is equal to three. कोटि, जो आपकी लिस्ट है उसमें कितने मेंबर हैं, कितने अवयव हैं, उसको हम कोटि कहेंगे। छोटी बात है, ठीक है सर, जानते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे फिजिक्स, अच्छा बच्चों कई लोग आपका टेस्ट लेंगे, बोलेंगे साहब फिजिक्स फिजिक्स को दो बार लिख लिया, तो लिस्ट में गलती से दो बार लिख लिया, वो मीनिंगलेस है, इसको काउंट तो एक ही बार करेंगे। जैसे भैया माँ ने बोला कि बेटा जा मार्केट से कुछ अच्छा सा खाने के लिए लेके आओ, है ना, आप भागते गए और जनाब उन्होंने बोल दिया, साथ में ये भी बोल दिया कि उधर से जाए ना तो एक बढ़िया सी पनीर की सब्जी ले आइयो। अब गलती से उन्होंने पनीर की सब्जी तीन बार लिख दी, तो ऐसा थोड़ी तीन बार लाओगे आप, नहीं नहीं भाई माँ ने लिखी है तो तीन बार ले आते हैं, ऐसा नहीं है ना। तो जो भी चीजें रिपीट हो रही हैं लिस्ट के अंदर, इसका मतलब वो एक ही बार काउंट होगी बस।
तो यहां भी ऑर्डर तीन ही है। आप इसको ऐसा मत कर देना कि सर एक दो तीन चार, भाई ये चीज तो बार बार रिपीट हो रही है, उसको क्या मतलब है। ठीक है, ओके सर। समान समुच्चय, इक्वल समुच्चय, ऐसे लिस्ट जो बराबर हैं। एक मां ने लिस्ट आपके हाथ में दे दी, एक बापू ने लिस्ट दे दी। बापू की लिस्ट में पांच लोग हैं, मां की लिस्ट में पांच लोग हैं, है ना। तो जिनकी कोटि बराबर है, जिनके ऑर्डर बराबर हैं, उनको हम समान समुच्चय कहेंगे। तो छोटी छोटी बातें यहां पर हम देख सकते हैं जनाब। बन रही बात, आगे चलते हैं। अच्छा, ये समान है, समान मतलब डिट्टो फोटोकॉपी एक दूसरे की, बस भाषा का अलग अंतर हो, भाषा बदल दी जाए, है ना। ठीक है, तुल्य आप समझ ही गए, जिनके ऑर्डर बराबर हैं। अच्छा, एन ऑफ ए, इसका मतलब number of element, number of element in A, मतलब आपके पास कोई भी एक लिस्ट है जिसमें ग्यारह एलिमेंट हैं, एक लाख एलिमेंट हैं, एक लाख अवयव हैं, तो उसको हम एन ए से डिनोट करते हैं। उप समुच्चय। अच्छा, उप समुच्चय, इसके बारे में देखते हैं। उप समुच्चय, सबसेट, सबसेट बहुत छोटी बात है बच्चों, बहुत ही छोटी बात है, हाथों हाथ डील कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है जनाब। मैं जस्ट एक रिकॉल आपके सामने करवा रहा हूं। ठीक है सर, क्या होता है, जैसे मैंने आपसे कहा कि आपके पास एक लिस्ट है ए, जिसमें कुछ मेंबर्स हैं, ठीक है, कुछ मेंबर्स हैं, नाम ले लेते हैं अपन, JEE का सिलेबस ही ले लेते हैं। JEE का सिलेबस सर, फिजिक्स आता है उसमें, केमिस्ट्री आता है और मैथ आता है sir. This is the list. Okay, अब मैं आपसे कहूं उप समुच्चय बताओ इसकी, तो बच्चों एक ऐसी लिस्ट, इस लिस्ट को काट काट कर आप लिख सकते हैं। जैसे आपने केवल एक फिजिक्स सब्जेक्ट अलग कर दिया, उसकी एक लिस्ट में एक ही रखा, तो this is the subset, this is the उप समुच्चय। आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री एक साथ रखे, दिस इज द उप समुच्चय। आपने केमिस्ट्री मैथ एक, एक साथ रखे, दिस इज द उप समुच्चय। तो उप समुच्चय क्या होता है ना, जैसे कोई भी एक बिल्डिंग जिसमें पचास कमरे हैं, तो बाहर आप खड़े हैं, आपने देखा कि यार बिल्डिंग बहुत बड़ी है, पचास कमरे हैं। अब उन, लेकिन उसी बिल्डिंग में आपने चार कमरों में जाके ताला ठोक दिया, या चार कमरे जाके आपने चूज कर लिए कि यार इसमें से मुझे जो भी अपन इसको हथियार लाएं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो चार कमरे हैं ना, वो उस पूरी बिल्डिंग का उप समुच्चय है।
तो उपसमुच्चय क्या होता है? पूरी बड़ी लिस्ट में से छोटी छोटी लिस्ट। जैसे घर पे कोई शादी का समारोह चल रहा है, शादी ब्याह में बहुत ज्यादा लिस्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है, है ना। तो हमारा जो मामा जी अलग लिस्ट देगा कि भैया साहब मैं इतने लोगों के साथ आऊंगा, खाने पीने में देखो इतना इतना होना चाहिए, अगर कुछ गड़बड़ हो गया तो फिर देख लो आप, है ना। कोई अलग लिस्ट देता है, तो लिस्ट वहां पर अलग अलग चलती है सबकी। अब वो क्या होता है ना, एक लिस्ट का उसी लिस्ट का आप छोटे छोटे पोर्शन कर रहे हो, है ना। तो जैसे मान के चलो कि भैया एक बहुत बड़ी शादी हो रही थी, उन्होंने कहा यार उस लिस्ट में कम से कम 20 एलिमेंट है, 20 ऑब्जेक्ट हैं, 20 डेटा है कि भाई आपको इतना किलो ये लेके आना है, इतना केजी ये लेके आना है, इतना केजी ये लेके आना है, है ना। एक शादी चल रही, मैं बताता हूँ इसको अच्छे से, ये बहुत प्यारी वाली लाइन एक्चुअली। बच्चों एक शादी चल रही है, ठीक है जनाब, और आपने कुछ डेटा वहां से लिया, ये भैया आपके पिताजी खड़े हैं, मुस्कुरा रहे हैं कि बेटा इधर आ जा, बहुत मस्ती कर ली तूने, अब तुझे थोड़ा काम पे भेजता हूं कहीं। उन्होंने एक लिस्ट तुम्हारे हाथ में थमा दी, एक लिस्ट आपके हाथ में थमा दी, और उस लिस्ट में 20 अलग अलग चीजें हैं, 20 अलग अलग चीजें हैं, 20 एलिमेंट हैं उसमें। जैसे उन्होंने कहा भाई 50 केजी है ना, 50 केजी तू यार कुछ ना आ, शुगर लेके आई हो, चीनी, ऐसा कुछ उन्होंने एक डेटा दे दिया, 50 केजी ये, 50 केजी वो, 100 केजी ये, ऐसा कुछ डेटा दे दिया। अब आपने देखा कि यार ये जो 20 आइटम है, इन 20 आइटम के लिए मुझे कई जगह जाना पड़ेगा। उन्होंने देखा कि 20 आइटम जो है ना, 20 में से कुछ आइटम तो एक दुकान पे मिल रहे हैं, एक दुकान पे 5 आइटम मिल रहे हैं, फिर 40 किलोमीटर के बाद दूसरी दुकान है वहां पर 10 आइटम मिल जा रहे हैं, और जो 5 आइटम है वो बड़े बड़े आइटम है मान के चलो, तो वहां पर एक दुकान पे एक ही मिला। फिर आपने देखा कि यार बाकी के जो 4 आइटम वो दूसरी दुकान पे मिल रहे हैं। अब आपने सोचा कि यार मैं इतनी दूर क्यों जाऊंगा भाई, मुझसे नहीं होती मेहनत। तो आपने क्या अपने 4 दोस्तों को बुलाया, जो बापू ने बड़ी लिस्ट दी थी उसको 4 जगह तोड़ दिया कि भाई ये 5 आइटम तो तू उधर चला जा वहां से ले आइयो, ठीक है, और ये 10 आइटम भाई तू उधर निकल जा वहां से ले आइयो, तू भाई एक आइटम लेके आ, तू थोड़ा रॉयल आदमी तुझे ज्यादा काम नहीं देंगे, तू एक आइटम खरीद ला वहां से, बाकी के 4 मैं ले आता हूं। तो बड़ी लिस्ट का बच्चों हमने 4 पोर्शन कर लिए। दिस इज दी उपसमुच्चय, दिस इज दी सबसेट। अच्छा, और लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। अब ये जो ये जितने भी आइटम्स हैं, ये जितने, ये सारे आइटम इसी लिस्ट का हिस्सा होने चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आपने आपने कहीं भेजा इसको 5 आइटम लिया, ये अपने मन से एक और डाल रहा है कुछ एक्स्ट्रा, तो ये फिर इसका सबसेट बनेगा ही नहीं। आप बिल्कुल छेड़खानी नहीं कर सकते हैं, मनमानी नहीं कर सकते हैं। तो दिस इज दी उपसमुच्चय।
अच्छा सर समझ में आ गई कहानी। तो सर अपन 50 20 एलिमेंट के क्या चार ही डेटा बनाएंगे? नहीं, जरूरी थोड़ी चार लिस्ट बनेंगी, उसकी तो आप बहुत सारी लिस्ट बना सकते हैं, टू की पावर ट्वेंटी लिस्ट बना सकते हैं। सर क्या बात कर रही हो, तो बहुत ज्यादा हो जाएंगी। हाँ, तो इसको बोला जाता है उपसमुच्चय, सबसेट। ठीक है बेटा, तो मेजर लिस्ट जो है, बड़ी लिस्ट है आपके पास, उस बड़ी लिस्ट के आप छोटे छोटे पोर्शन कर रहे हैं, बस उसी को बोला जाता है। अच्छा, अब यहां पर गेम ये है, कई लोग थोड़ा समझदारी बता देते हैं, जैसे मैं आपको बोलूं बच्चों कि JEE का सिलेबस ही ले लेते हैं, JEE की तैयारी कर रहे हैं, JEE की बात ज्यादा करते हैं हम लोग। JEE का सिलेबस की एक लिस्ट बनाई आपने और उस लिस्ट में फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, इसके कितने उप समुच्चय बना सकते हो, सबसेट। सर इसका एक तो हम ऐसा बना सकते हैं कि मैंने एक सेट ऐसा बनाया केवल फिजिक्स कॉमा, सर मैं ऐसा भी बना सकता हूं केमिस्ट्री, सर मैं ऐसा भी बना सकता हूं कि मैथ को बिल्कुल अलग से पढ़ूंगा, मैं बिल्कुल कंप्रोमाइज करूंगा ही नहीं मैं इसके साथ। तीन लिस्ट बन गई। और सर और बन सकती है फिजिक्स और मैथ्स को साथ ले लो, ऐसा भी पढ़ सकते हैं सर हम। ये देखो हर बार लिस्ट है तो करली ब्रैकेट मझला कोष्टक ला रहा है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि फिजिक्स और मैथ्स उठा लिया आपने, केमिस्ट्री, ठीक है सर। और ऐसा भी हो सकता है केमिस्ट्री और फिजिक्स ले लिया, ठीक है सर। ऐसा भी हो सकता है कि सर हम पढ़ने में ठीक है यार, कोई दिक्कत नहीं, हम सब कुछ पढ़ लेंगे, तीनों उठा लेंगे सर। तो ये भी एक लिस्ट बन गई जैसे जो थी वहां पर। अच्छा, एक फाई, एक खाली लिस्ट। तो बच्चों अगर जिस लिस्ट में तीन एलिमेंट हैं, तीन ऑब्जेक्ट हैं, तीन अवयव हैं, तो उसकी टोटल कितने सबसेट बन सकते हैं, टोटल कितनी उप समुच्चय की लिस्ट बन सकती है, उप समुच्चय बन सकते हैं। तो सर एक दो तीन चार पांच छह सात और ये आठ। सर जब यहां पर तीन एलिमेंट हैं तो सर आठ उप समुच्चय बन सकते हैं, ठीक है सर। एक लिस्ट और लेते हैं, एक लिस्ट है आपके पास बी, जिसके अंदर एक वन एलिमेंट है, एक टू एलिमेंट है, इस तरीके से, ठीक है जनाब। इसकी उप समुच्चय बनाओ सर, वन टू को अलग लिख लो सर, सर उसके बाद वन टू को अलग लिख लो, और सर एक फाइव तो रहेगा, फाइव सब में कॉमन रहेगा। तो सर ये तो बहुत छोटी बात है सर कि यहां पर दो एलिमेंट हैं, हमने उपसमुच्चय बना लिए चार, यहां पर तीन एलिमेंट है, उपसमुच्चय बने आठ। अगर चार होंगे तो पता नहीं, अगर मैंने कहा कि एक लिस्ट है जिसमें ढाई सौ एलिमेंट हैं, 250 अवयव हैं, उनके कितने उपसमुच्चय बन जाएंगे? तो अगर आप ऐसे करने बैठेंगे ना तो गए दो तीन साल।
तो फिर यहां पर बात आती है ऑब्जर्वेशन की, यहां पर बात आती है आप चीजों को कैसे देख रहे हैं। तो सर बहुत आसान, सर जितने एलिमेंट होते हैं ना उसको टू की पावर कर दो, जैसे टू की पावर थ्री, देखो आठ आंसर आ गया। जैसे टू यहां पर एलिमेंट थे, चार आ रहा था, टू की पावर टू। अरे वाह सर, बहुत प्यारी लाइन बोल दी सर आपने, ये तो खत्म ही हो गया क्वेश्चन सर। इसका मतलब जो भी हमारे पास लिस्ट है, अगर उसमें एक मेजर लिस्ट है ए और उसमें बच्चों एन एलिमेंट्स हैं, एन एलिमेंट्स हैं, तो उनके जो सबसेट बनेंगे, उनके जो उपसमुच्चय बनेंगे वो कितने बनेंगे, टू की पावर एन। टू की पावर एन उपसमुच्चय बना सकते हैं हम, टोटल बना सकते हैं, इतने बनेंगे नहीं, बना सकते हैं। अच्छा ठीक है सर, तो उपसमुच्चय की कहानी क्लियर आपकी। अच्छा, सार्वत्रिक और समष्टीय समुच्चय, वह समुच्चय जिसमें निश्चित संदर्भों में दिए गए पता नहीं क्या लिखा है, ठीक है, यूनियन बोलते हैं इसको, समझते हैं बच्चों। एक मेजर मतलब जैसे कहते हैं यूनियन लाइक हमारे घर पे एक बर्थडे पार्टी हुई, मान के चलो, है ना, एक बर्थडे पार्टी हुई कि भैया ये हमारे बर्थडे का सेलिब्रेशन चल रहा है, है ना, ये बर्थडे बर्थडे पार्टी चल रही है जनाब। आपको एक लिस्ट दी इस तरीके से, अच्छा लिस्ट को मैं केवल ये सर्कल से लिख रहा हूँ, गोला से लिख रहा हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे, ठीक है। एक लिस्ट ए दी आपकी माँ ने और एक लिस्ट बी दी आपके बापू ने, है ना, और एक लिस्ट आपने दे दी, यार मेरी भी सुन लो भाई, सी लिस्ट। ये तीन लिस्टें अलग अलग, ठीक है। तो इस पूरी तीनों लिस्टों का जो एक जो नाम है ना, बर्थडे जिसको बोला जा रहा है, इसको हम यूनियन बोलेंगे, इसको इसको बोलेंगे सर्वात्रिक। सर मतलब इसका मतलब बेटा ये है कि जो भी काम आप कर रहे हो उसमें सब समा जाए, जिसके लिए आप कर रहे हो, जिसके लिए आपने लिस्ट बनाई है, उसको हम यूनियन से डिनोट करते हैं, यूनियन, यूनियन। अच्छा तो धीरे धीरे सर इसको हम बोलते हैं वेन आरेख, इसकी तरफ आने वाला हूं मैं, एक तरीका लिस्ट को अच्छे तरीके से फिल्टर करने का। घात समुच्चय, पावर सेट, बहुत अच्छे से बच्चों, पावर सेट, उप समुच्चय की उप समुच्चय की फिर से लिस्ट, उप समुच्चय की फिर से लिस्ट।
फिर से लिस्ट। ठीक है जनाब सर, मतलब जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में आते हैं, ये रहा, जैसे कितने उपसमुच्चय बने इसमें बच्चों, चार है ना, इसको पी ऑफ ए कह दूंगा मैं। जो चार बने हैं उनको फिर से एक लिस्ट के अंदर डाल दो कि भैया चार कौन से बने, एक तो फाइव बना है, एक वन बना है, एक टू बना है और एक वन टू बना है, इस तरीके से। This is the power set, यानी कि कलेक्शन ऑफ सबसेट, उपसमुच्चयों का फिर से एक संग्रह। ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं यहां तक। तो ये घात समुच्चय हो गया आपका, उपसमुच्चय की फिर से लिस्ट। ठीक है, कितने उपसमुच्चय बनते हैं सर, ये डिपेंड करेगा लिस्ट में कितने मेंबर हैं। अगर बारह मेंबर है तो टू, दो की पावर बारह, अगर दस है दो की पावर दस, दो है तो दो की पावर दो। ठीक है सर, और यूनियन समझ गए, जिसके लिए काम किया जा रहा है, जिसके लिए आप लिस्ट बना रहे हो। ठीक है सर, यूनियन होगा। एक और देख लो, इंटरसेक्शन जिसको बोलते हैं, कॉमन वाला। जैसे बच्चों मान के चलो एक माँ ने लिस्ट दी आपको, इसमें कुछ मेंबर्स हैं, कुछ डेटा है, एक बापू ने लिस्ट दे दी और कुछ आइटम कॉमन है इस बार। जैसे माँ ने कहा कि यार तू अभी ना जा रहा है तो वहां से एक रेड कलर का पेन ले आइयो, है ना, एक रेड कलर का पेन लेके आइयो। और ऊपर से उन्होंने बोला कि तू उधर जा रहा है यार तो एक बुक भी लेके आइयो, है ना, कोई भी अपनी धार्मिक बुक मंगा ली उन्होंने, मान के चलो डी, ठीक है। और उन्होंने कहा कि भैया एक न्यूज़पेपर ले आइयो, हाथों हाथ न्यूज़पेपर, ठीक है। ये माँ की लिस्ट है और ये बापू, वो कह रहे हैं कि ठीक है यार तू एक काम कर, अपन तो यहाँ पर कुछ और कर लेते हैं। तो उन्होंने कुछ और मंगाया आपसे कि एक आइटम मंगाया यहाँ पर, दूसरा आइटम मंगाया यहाँ पर, तीन तीन आइटम दोनों ने मंगाए हैं, लेकिन तीन आइटम में से जो न्यूज़पेपर वो दोनों का कॉमन है, न्यूज़पेपर दोनों में देखा जा रहा है। तो आपने क्या करा कि एक ऐसी लिस्ट इस तरीके से प्रेजेंटेशन कर लिया उसको, तो ये याद करने में ज़्यादा आसान, आसान हो गया। This is the this is the formation है ना, ये एक तरीका है प्रेजेंट करने का, वेन आरेख बोलते हैं इसको, ये बहुत तगड़ा तरीका है वेन आरेख। तो आपने जब आप ऐसे लिखेंगे तो ज़्यादा मजा आएगा कि अच्छा यार इससे यहाँ से क्लिक हो रहा है कि कितने आइटम बापू के कॉमन है कितने नहीं है, है ना। और मान के चलो एक आपका आइटम है, आपने कहा कि यार ठीक है ये आपकी सिस्टर ने कुछ दिया कि भाई तू जा रहा है तो बाजार से और भी कुछ ले आई हो, है ना। तो उसने कहा कि ठीक है वहाँ से एक मेरे लिए तो एक डायरी ले आई हो, तो एक डायरी अलग दी, और एक आइटम ऐसा था जो बापू का और सिस्टर के साथ कॉमन था। तो ये जो आपने प्रेजेंटेशन करी है ना, ये बहुत तगड़ी है, ये बहुत मजेदार है अपने आप में।
और बहुत ही एनर्जेटिक है। ठीक है जनाब, तो इस तरीके से बच्चों इस पूरे प्रोसेस को, तो जो चीजें कॉमन दिख रही है इसको हम बोलते हैं इंटरसेक्शन, इसको डिनोट करते हैं इस तरीके से। जैसे अगर मां की लिस्ट का नाम था ए और बापू की लिस्ट का नाम था बी, तो ये जो न्यूज़पेपर है ना, न्यूज, न्यूज को हम लिखेंगे ए इंटरसेक्शन बी। अच्छा, तो ये सब मैथमेटिकल टूल है, मैथमेटिकल ऑपरेटर है, इनके नाम लिए जा रहे हैं, बाकी का तरीका वही है, कुछ नहीं है साहब। तो सर Set Theory तो बहुत आसान है, सर समुच्चय सिद्धांत तो बहुत बिल्कुल आसान है जनाब। ये पूरा प्रेजेंटेशन का गेम है, यहाँ पर प्रेजेंटेशन बढ़िया, मतलब बात बन गई आपकी।